Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. आज का हमारा फोर्थ लेक्चर होगा on research methodology for your upcoming Devi Ahilya Vishwavidyalaya doctoral entrance test 2021 and 2022। तो आज के इस लेक्चर में मैंने एक्सप्लोरेटरी रिसर्च रिलेटेड कुछ important MCQs आपके साथ डिस्कस करा है जो जनरली PhD entrance examination में पूछे ही जाते हैं। सो याद रखिएगा, एग्जाम में इस टॉपिक से कंपलसरी एक क्वेश्चन आता ही है, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा। उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने research methodology, mathematical reasoning and logical reasoning का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें हम आपको video lectures, notes, mock test और प्रैक्टिस MCQs PDF provide करते हैं। सो ये कंटेंट अगर आप फॉलो करते हो तो मैं आपको गारंटी देती हूँ आप इजीली आपका DAVV के PhD entrance test को क्रैक कर पाते हैं। और कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक ये है कि हमारे इसी कंटेंट से उनको उनके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो जल्द से जल्द आप इस कोर्स को परचेज कर कर अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करिए और दिए गए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है उस पर हमें व्हाट्सएप के थ्रू ही आपको कॉन्टैक्ट करना है इस कोर्स को परचेस करने के लिए। और कमेंट सेक्शन में as well as description box में हमने हमारे ऐप के लिंक प्रोवाइड कर रखे हैं, जिसमें आप वन क्लिक में ही सारे मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। And let's begin with the video. हमने आपकी प्रिपरेशंस के लिए रिसर्च मेथडोलॉजी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें हम आपको full syllabus video lectures, notes, 10 full syllabus mock test, 1000 plus practice MCQs PDF provide करेंगे in both language, Hindi as well as in English. So हमारे इस रिसर्च मेथडोलॉजी के कोर्स को हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर और जो एक्चुअल PhD entrance examination में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चंस, वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने हमारे इस रिसर्च मेथडोलॉजी के कोर्स में और इस रिसर्च मेथडोलॉजी के कंटेंट में कवर करा है। सो वीडियो लेक्चर्स में हमने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, जो आपके सिलेबस में सारे पॉइंट्स हैं, उनको डिटेल में एक्सप्लेन करा है। उसी के साथ साथ नोट्स में जो important important पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर कर बताया है। और मॉक टेस्ट से क्या होता है, आपकी प्रैक्टिस होती है और आपको पता चलता है कि आपकी कितनी प्रिपरेशंस हुई है और कितनी और आपको प्रिपरेशन और कितनी और आपको प्रिपरेशन चाहिए। उसी के साथ साथ 1000 प्लस प्रैक्टिस MCQs PDF में हमने जो रिसर्च मेथडोलॉजी के एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं और हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पे वो सारे क्वेश्चंस हमने हमारे इस 1000 प्लस प्रैक्टिस MCQs PDF में कवर करे हैं। सो याद रखिएगा, बहुत से स्टूडेंट्स हमें पूछते हैं कि मैम नेट पे तो सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, तो हम ये मटेरियल क्यों लें? तो मैं आपको बता दूं, नेट पे बहुत सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, हर जगह से जाओगे हर वेबसाइट पर अलग अलग इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आपको ये नहीं पता होता है कि क्या इम्पोर्टेंट है, आपको क्या पढ़ना चाहिए, कौन से क्वेश्चंस आने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं। सो हम आपको हमारे इस कोर्स में ये सारा डिटेल में बताएंगे और हमारा जो रिसर्च मेथडोलॉजी का कंटेंट है ये काफ़ी प्रिसाइज है, जिससे कि आप कम से कम स्टडी कर कर आपके BBAU university के PhD entrance examination को क्रैक कर सकते हो।
सो याद रखिएगा, हमारे इस कोर्स को परचेज करने के लिए आपको दिए गए स्क्रीन पे जो नंबर है उस पर हमें व्हाट्सएप के थ्रू ही आपको कांटेक्ट करना है। याद रखिए, नॉर्मल कॉल इस नंबर पर नहीं लगेगा। और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप। आप इस ऐप को प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो जो कि फ्रीली अवेलेबल है। और इस ऐप को डाउनलोड करने की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, आप डायरेक्टली वहां से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें कि आपको वन क्लिक में ही सारा स्टडी मटेरियल देखने मिल जाएगा। So let's begin with the video.
Research used to investigate a problem which is not clearly defined. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है ऐसी कौन सी रिसर्च होती है जो किसी भी प्रॉब्लम को एग्जामिन और अंडरस्टैंड करने में हेल्प करती है जो कि वेल डिफाइंड नहीं होती है। तो वो रिसर्च होती है एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। अब एक्सप्लोरेटरी रिसर्च होती क्या है, हम ये एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लो एक कंपनी है जो मैगी सेल करती है। अब इस कंपनी ने ये देखा कि मैगी के सेल्स में कुछ मंथ्स में प्रॉफिट में डिक्रीज हुआ है। तो ये मान लो ये प्रॉफिट है आपका एंड ये हो गया मंथ। अब कंपनी ने ये देखा कि ये कुछ मंथ में मैगी के सेल्स में प्रॉफिट हुआ है, लेकिन सडनली प्रॉफिट में डिक्रीज होने लगा और फिर से प्रॉफिट इंक्रीज होने लगा। सो ये जो पर्टिकुलर मंथ है, इस पर्टिकुलर मंथ में मैगी के सेल्स में डिक्रीज हुई, मींस प्रॉफिट नहीं हुआ उस पर्टिकुलर मंथ में। सो रिसर्चर इस स्टडी को, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक्सप्लोरेटरी रिसर्च की हेल्प लेगा कि इस पर्टिकुलर मंथ में मैगी के सेल्स में क्यों डिक्रीज हुई, क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे क्वालिटी, स्टोरेज, मैन्युफैक्चरिंग, ये सारे फैक्टर्स हो सकते हैं कि ये मैगी के सेल्स को ये सारे फैक्टर्स ने प्रॉफिट में डिक्रीज किया होगा। सो इस टाइप की प्रॉब्लम को जो कि वेल डिफाइंड नहीं होती है, उस टाइप की प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने में, एग्जामिन करने में रिसर्चर एक्सप्लोरेटरी रिसर्च का हेल्प लेकर उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करेंगे और एग्जामिन करेंगे। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन बी गिवन है अप्लाइड रिसर्च। अप्लाइड रिसर्च क्या होती है, जिसमें आप कोई स्पेसिफिक और प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। इसमें आप कोई प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड नहीं करते हो, एग्जामिन नहीं करते हो। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C historical. Historical research क्या होती है, जैसे नेम में मीनिंग है हिस्ट्री। हिस्ट्री में हम क्या पढ़ते हैं, जैसे पास्ट इवेंट्स के बारे में हम स्टडी करते हैं। तो वैसे ही हिस्टोरिकल रिसर्च में हम पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हैं, जैसे इंडियन हिस्ट्री और world history. So historical research में भी हम किसी भी प्रॉब्लम को एग्जामिन नहीं करते, अंडरस्टैंड करने की कोशिश नहीं करते। That's why यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then here this is the definition of exploratory research. So here option A is the right answer.
The major emphasis in exploratory research is on. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि एक्सप्लोरेटरी रिसर्च किस चीज पर ज्यादा फोकस करता है, और emphasis means priority, focus, okay. ये एक्सप्लोरेटरी रिसर्च किस चीज को ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है, ये हमें फाइंड आउट करना है। अब हम पहले ऑप्शंस देखेंगे। पहले हम ऑप्शन सी देखेंगे, determining cause and effect relationships. So cause and effect relationships को आप एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में डिटरमाइन करते हो, not in exploratory research. So experimental research में आप cause and effect relationship find out करते हो बिटवीन the variables, जो कि होते हैं आपके independent variable and dependent variable. आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल का क्या अफेक्ट हो रहा है डिपेंडेंट वेरिएबल पर, ये आप एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में फाइंड आउट करते हो। और इस एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के बारे में हमने प्रीवियस लेक्चर में सारे डिटेल में मैंने आपको एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के बारे में बताया था, आप वो वीडियो देख सकते हो। सो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में हम इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच का cause and effect relationship find out करते हैं, not in exploratory research. That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B, solving a specific problem. किसी भी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को हम अप्लाइड रिसर्च में सॉल्व करते हैं, not in exploratory research. अगर आप कोई प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हो जो कि स्पेसिफिक प्रॉब्लम है, that means वो प्रॉब्लम पहले से ही डिफाइंड होगी, वेल डिफाइंड होगी वो प्रॉब्लम, तभी तो आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो अप्लाइड रिसर्च में। बट एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में ऐसी प्रॉब्लम जो वेल डिफाइंड नहीं होती, आप पहले उसको एग्जामिन करते हो, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हो। बट अप्लाइड रिसर्च में ऐसी प्रॉब्लम जो वेल डिफाइंड होती है, आप उसका सोल्यूशन फाइंड आउट करते हो, आप उसको सॉल्व करते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option A, getting new insights about a problem. So yes, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। This is related with exploratory research. Exploratory research में आप किसी भी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हो, उसको और डीप में जानने की कोशिश करते हो, उसको एग्जामिन करते हो। अब मान लो आपके पास एक प्रॉब्लम है, जो कि हमारे पास एक प्रॉब्लम थी कोविड-19 वायरस। ये वायरस एक प्रॉब्लम था। जब ये वायरस न्यू आया था तो रिसर्चर ने पहले इस प्रॉब्लम को एग्जामिन करा। अब कैसे एग्जामिन करा होगा रिसर्चर ने इस प्रॉब्लम को, कि जो जो पर्सन इस वायरस से अफेक्टेड थे उनका इंटरव्यू लिया होगा कि उनकी बॉडी उस टाइम पर कैसे बिहेव कर रही थी, उनमें कौन कौन से सिम्टम्स पाए गए। सो ये सारे इंटरव्यूज के थ्रू वो रिसर्चर उनसे डेटा लेंगे, उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करेंगे, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, जो कि वेल डिफाइंड नहीं होती है। अब जब भी आप हमारे पास कोई प्रॉब्लम आती है, पहले आप उस प्रॉब्लम को पहले अंडरस्टैंड करोगे, एग्जामिन करोगे, पहले उसको जानोगे कि वो प्रॉब्लम है क्या, तभी उसके अगेंस्ट कुछ एक्शन ले पाओगे। अगर आपने अंडरस्टैंड कर लिया प्रॉब्लम, तो उसके अगेंस्ट आप कुछ न्यू नॉलेज लेते हो, फिर उस नॉलेज का अप्लाई करके आप अप्लाइड रिसर्च में उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। अब कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसको पहले एग्जामिन करोगे, अंडरस्टैंड करोगे। सो ये आप एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में करते हो और एक्सप्लोरेटरी रिसर्च इसी चीज पर फोकस करता है। That's why here correct option is option A, getting new insights about a problem.
Next question, all the following are the part of an exploratory research strategy except. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें हमें एक्सप्लोरेटरी रिसर्च का पार्ट और मेथड गिवन नहीं है। सो अब हम ऑप्शंस देखते हैं। पहले हम ऑप्शन ए देखेंगे, interviewing and employee. Interviewing employee means employee के साथ इंटरव्यू। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एक कंपनी है और उस कंपनी ने देखा कि आप उनके जो प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं उस प्रोडक्ट में कुछ डिक्रीज हो रहे हैं, प्रोडक्ट ज्यादा सेल नहीं हो रहे, प्रॉफिट में डिक्रीज हो रहा है। तो उस कंपनी के मैनेजर क्या करेंगे, अपने वर्कर्स लेबर्स के साथ इंटरव्यू परफॉर्म कर कर ये जानेंगे कि ये प्रॉब्लम हो क्यों रही है, उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट प्रॉपर सेल क्यों नहीं हो रहा है। सो यहाँ पर इंटरव्यूइंग एंड एम्प्लॉय, ये this is the part of an exploratory research. So यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B, experts interview. So experts interview, again this is the part of an exploratory research, this is the method of exploratory research. Exploratory research में आप किसी भी प्रॉब्लम, जो भी प्रॉब्लम हो रहा है, जो भी टॉपिक है आपका, उसके अगेंस्ट आप कोई एक्सपर्ट से इंटरव्यूज ले सकते हो और उस प्रॉब्लम को और डीप में जान सकते हो। जैसे मान लो हार्ट डिसीज है कोई, सो आप क्या करोगे, हार्ट डिसीज के स्पेशलिस्ट से आप इंटरव्यू लोगे, उसके एक्सपर्ट से इंटरव्यूज लोगे। आप ये देखोगे कि हार्ट डिसीज होती क्यों है, कि ब्लड लेवल में कुछ कमी आ जाती है, कि ब्लड प्रेशर कैसा होना चाहिए, कोलेस्ट्रॉल लेवल कैसा होना चाहिए, ये कैसे मेंटेन करें ये सारे। सो हार्ट डिसीज ये एक प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम के एक्सपर्ट से आपने इंटरव्यू लिया और उस इंटरव्यूज के थ्रू आपने उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करा और एग्जामिन करा। सो यहाँ पर expert interview, this is the part of an exploratory research. So यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। Then option C, interviewers with those involve the problem. So यहाँ पर ऑप्शन सी में हमें ये बताया है कि आप उनसे इंटरव्यू लोगे जो खुद प्रॉब्लम में इन्वॉल्व है। So this is again this is the part of an exploratory research. अब जैसे मान लो कोई डिसीज है, अब हम यही डिसीज ले लेते हैं कोविड, ओके, कोविड डिसीज है। अब कोई पर्सन है जो कोविड डिसीज में इन्वॉल्व है और आपको कोविड डिसीज के बारे में कुछ पता ही नहीं है पहले, तो आप क्या करोगे, उस पर्सन से इंटरव्यू लोगे कि आपकी बॉडी उस टाइम पर कैसे बिहेव कर रही थी, आपको कौन कौन से सिम्टम्स हुए थे उस टाइम पर जब आपको कोविड डिसीज हुई थी, आपको क्या हो रहा था, आपको क्या फीवर था, स्नीजिंग हो रहा था, कफिंग हो रहा था। तो आप ये सारी चीजें उस पर्सन से पूछोगे जो खुद उस प्रॉब्लम में इन्वॉल्व था। तो आप जो ऐसा पर्सन जो उस खुद प्रॉब्लम में इन्वॉल्व है उससे भी आप इंटरव्यू लोगे और उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करोगे। So again here option C is also an part of an exploratory research. Then यहाँ पर आपको ऑप्शन डी गिवन है experiments. Experiments, this is not the part of और this is not the method of an exploratory research, because experimental research में और एक्सपेरिमेंट्स में आप एक्सपेरिमेंट जब परफॉर्म करते हो कि जब आपको कोई चीज पर टेस्ट करना होता है, आप एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में कोई चीज़ को टेस्ट नहीं करते हो आप, बल्कि उस चीज़ को जानने की कोशिश करते हो, आप उस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हो। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन डी इनकरेक्ट हो जाएगा और option D this is not the part और not the method of an exploratory research, और हमें भी इस क्वेश्चन में यही पूछा गया है। That's why यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D experiments. Next, Indigo Airlines has experienced a continuing and unexplained decline in the number of tickets sold on its major routes from Mumbai to Delhi. You have been asked to give a report on the problem and to outline alternative courses of action for the airline to take. How would you start? इस क्वेश्चन में हमें एक एग्जाम्पल गिवन है कि एक इंडिगो एयरलाइन है जो बॉम्बे से दिल्ली का रूट फॉलो कर रही है। तो इस इंडिगो एयरलाइन ने ये देखा कि उनके जो टिकट सोल्ड हो रहे थे वो टिकट सोल्ड होना डिक्रीज हो गए हैं। मीन्स टिकट जो सेल हो रहे थे वो टिकट सेल नहीं हो रहे, मीन्स टिकट सेल नहीं हो रहे, मीन्स यहाँ पर प्रॉफिट डिक्रीज हो रहा है इस एयरलाइन का। अब ये प्रॉब्लम आ गई, इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करोगे और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप फर्स्ट स्टेप क्या फॉलो करोगे, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप उस प्रॉब्लम को कैसे स्टार्ट करोगे, मीन्स उस प्रॉब्लम को फर्स्ट स्टेप क्या होगा, हमें ये फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन में। अब जैसा हमने फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया था जिसमें हमने देखा था कि मैगी थी, मैगी की सेल में डिक्रीज हो रहा था पर्टिकुलर मंथ में, उसी सेम टाइप का ये भी क्वेश्चन है। अब जैसे यहाँ पर देख लो आप कि ये एयरलाइंस है, उस एयरलाइन ने अपने टिकट के जो वो टिकट सेल सोल्ड हो रहे थे उस पर्टिकुलर मंथ में, कुछ मंथ में कंटिन्यूस डिक्रीज होने लगे। तो ये पर्टिकुलर मंथ में जो टिकट के सेल थे वो सेल्स नहीं हो रहे थे, प्रॉफिट डिक्रीज हो रहा था इस एयरलाइन को। सो क्या वजह हो सकती है, ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है, इस प्रॉब्लम को पहले रिसर्चर अंडरस्टैंड करेंगे और इस प्रॉब्लम को जो एयरलाइंस के मैनेजर है वो अंडरस्टैंड करेंगे कि इस प्रॉब्लम में क्या ऐसा हो गया, इस प्रॉब्लम, ये जो प्रॉब्लम है इस पर्टिकुलर मंथ में क्यों डिक्रीज हुआ, क्या हो सकता है कि टिकट्स, हो सकता है कि टिकट के फंड्स इंक्रीज हो गए होंगे, उनकी सर्विस अच्छी नहीं होगी, ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जिसकी वजह से उनके टिकट सेल नहीं हो रहे हैं। सो रिमेंबर, अब ये प्रॉब्लम है, अब किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले आप क्या करोगे, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करोगे कि ऐसा कौन सी वजह हो सकती है जिसकी वजह से ये पर्टिकुलर एयरलाइन के जो टिकट है वो सेल नहीं हो रहे थे, उनके टिकट सेल होने में जो प्रॉफिट हो रहा था वो डिक्रीज होने लगा। तो जब भी आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, in the first step you understand the problem, you examine the problem. आप एग्जामिन करते हो उस प्रॉब्लम को और जानने की कोशिश करते हो कि वो प्रॉब्लम किस वजह से हो रही है। So remember, in exploratory research में हम किसी भी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हैं, उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हैं। So here option C is the right answer. Then यहाँ पर आपको ऑप्शन बी गिवन है अप्लाइड रिसर्च। अप्लाइड रिसर्च में आप जो प्रॉब्लम ऑलरेडी होती है जो कि वेल डिफाइंड होती है, उस प्रॉब्लम का आप सोल्यूशन फाइंड आउट करते हो, ना कि उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हो। That's why यहाँ पर आपको ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option A descriptive research. Descriptive research क्या होती है? डिस्क्रिप्टिव रिसर्च ऐसी रिसर्च होती है जिसमें आप जो भी फेनोमेना होता है उस फेनोमेना को एज it is describe करते हो, बल्कि इस डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप कोई प्रॉब्लम को एग्जामिन नहीं करते हो, कोई प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड नहीं करते हो, बल्कि उस फेनोमेना को एज it is describe करते हो। सो that's why यहाँ पर आपका ऑप्शन ए भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option C, exploratory research. Next, the objective of dash is the development of hypothesis rather than their testing. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है ऐसी कौन सी रिसर्च होती है जिसका एम और गोल ये होता है कि कोई हाइपोथेसिस को डेवलप करे, ना कि उस हाइपोथेसिस को टेस्ट करे। सो आपके लिए हाइपोथेसिस इस क्वेश्चन में न्यू वर्ड है, सो आपको पता होना चाहिए हाइपोथेसिस होता क्या है। सो हाइपोथेसिस एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है और you can say एक टेम्पररी स्टेटमेंट होता है। Tentative means temporary. तो हाइपोथेसिस एक टेम्पररी स्टेटमेंट होता है जो रिसर्चर के अजम्पशंस और गेसेस पर बेस्ड होता है। जैसे हम कभी कभी गेस कर लेते हैं कि अगर ऐसा हम करते तो ऐसा हो सकता है, उसी तरीके से हाइपोथेसिस भी होता है कि अगर मैं ऐसा करूं तो ऐसा हो सकता है। सो रिसर्चर कभी कभार अपने अजम्पशंस पर बेस्ड हाइपोथेसिस देते हैं, एक स्टेटमेंट देते हैं और उसी स्टेटमेंट को अपने रिसर्च में टेस्ट करते हैं। अब मान लो यहाँ पर रिसर्चर ने एक स्टेटमेंट दिया कि कोविड है, कोविड के अगेंस्ट ये जो वैक्सीन है ये वैक्सीन कोविड को क्योर कर सकती है। रिसर्चर ने ये नहीं कहा कि ये वैक्सीन लेने से आपको कोविड नहीं होगा, ये वैक्सीन से कोविड क्योर हो ही जाएगा, ऐसा नहीं कहा है। हो सकता है कि ये वैक्सीन लेने से आपका कोविड क्योर हो सकता है। सो ये एक हाइपोथेसिस हो गया। अब हमें इस क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है कि कौन सी रिसर्च का एम होता है कि हाइपोथेसिस डेवलप करे, ना कि उस हाइपोथेसिस को टेस्ट करे। तो वो होती है आपकी एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आप हाइपोथेसिस डेवलप करते हो, उस हाइपोथेसिस को आप टेस्ट नहीं करते हो, बल्कि आप एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में उस प्रॉब्लम को तो अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हो कि वो प्रॉब्लम हो कैसे रही है, वो प्रॉब्लम क्यों हुई है, उसको एग्जामिन करने की कोशिश करते हो, आप कोई टेस्ट नहीं करते हो। इसलिए हाइपोथेसिस टेस्टिंग नहीं करते हो आप एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में, बल्कि हाइपोथेसिस डेवलप करते हो। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B applied research. Applied research में आप कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, सोल्यूशन फाइंड आउट करते हो, that means यहाँ पर आप टेस्ट करोगे, उस सोल्यूशन को फाइंड करोगे। सो अप्लाइड रिसर्च में आप हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो rather than hypothesis development. That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा।
Then here correct option is option A, exploratory research. So remember this is very important. Exam में इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि आप किस रिसर्च में हाइपोथेसिस डेवलप करते हो और उस हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते हो, सो वो हो जाएगी आपकी exploratory research. And for this question option is the right answer. Next, the type of research conducted by marketers to gain an insight about a problem is. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है ऐसी कौन सी टाइप ऑफ रिसर्च स्टडी होती है जिसका ज्यादातर यूज बिजनेसमैन करते हैं। अब बिजनेस में कौन सी टाइप की रिसर्च ज्यादा यूज होती है, वो होती है आपकी एक्सप्लोरेटरी रिसर्च स्टडी। अब एक्सप्लोरेटरी स्टडी क्या होती है, अब मान लो कोई बिजनेस है, अब बिजनेस में कभी कभार लॉस भी होता है, जरूर नहीं है आपको बस प्रॉफिट मिले, सो लॉस भी होता है। सो जैसे लॉस हो रहा है मीन्स कोई प्रोडक्ट जो है ज्यादा सेल नहीं हो रहे, अब प्रोडक्ट ज्यादा सेल नहीं हो रहे, आपको आप बिजनेस कर रहे हो तो आपको प्रोडक्ट ज्यादा सेल करना है, आपको प्रॉफिट चाहिए, तो आपको प्रॉफिट नहीं आ रहा है, मीन्स यहाँ पर आपकी प्रॉफिट लॉस हो रहा है प्रॉफिट में। तो आप यहाँ पर आपके लिए एक ये प्रॉब्लम हो जाती है, बिजनेसमैन के लिए प्रॉब्लम हो जाती है। अब बिजनेसमैन इस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हैं, इस प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हैं। सो इस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने के लिए और इस प्रॉब्लम को एग्जामिन करने के लिए बिजनेसमैन एक्सप्लोरेटरी स्टडीज का यूज करते हैं। सो एक्सप्लोरेटरी स्टडीज का हेल्प से रिसर्चर और you can say businessman ये देखते हैं कि वो प्रॉब्लम क्यों आ रही है, प्रोडक्ट की क्या वजह है कि प्रोडक्ट सेल नहीं हो रहे, उसकी क्वालिटी में कोई इफेक्ट आ रहा है, कौन से ऐसे फैक्टर्स है जो मैन्युफैक्चरिंग में कोई इफेक्ट आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रही है। सो ये देखने के लिए बिजनेसमैन और रिसर्चर एक्सप्लोरेटरी स्टडी का यूज करते हैं। So remember exploratory study business में ज्यादा यूज करी जाती है। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन भी गिवन है डिस्क्रिप्टिव स्टडी। डिस्क्रिप्टिव स्टडी क्या होती है, एक फिनोमेना होता है, आपको उसको एज it is describe करना होता है। आप डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप किसी भी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड नहीं करते हो, ना ही एग्जामिन करते हो। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C experimental study. Experimental study क्या होती है, जिसमें आप cause and effect relationship find out करते हो between independent variable and dependent variable. So आप एक्सपेरिमेंटल स्टडी में इंडिपेंडेंट वेरिएबल का क्या इफेक्ट हो रहा है डिपेंडेंट वेरिएबल पर, आप ये देखते हो, ना कि एक्सपेरिमेंटल स्टडी में आप किसी प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हो ना ही अंडरस्टैंड करते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option A, exploratory study. Next question, one of the quickest and most economical ways to discover hypothesis is through. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है ऐसा कौन सा मेथड होता है जो फास्टेस्ट होता है और चीपेस्ट होता है हाइपोथेसिस को डिस्कवर करने के लिए।
सो अब हम ऑप्शंस देखेंगे। Option A, a sample survey. Sample survey क्या होता है? सैंपल मीन्स आप लोगों को कलेक्ट करते हो, पॉपुलेशन में से कुछ लोगों को कलेक्ट करते हो और वो आपका सैंपल बन जाता है। अब सैंपल्स के थ्रू आप रिस्पॉन्स जानते हो, लोगों का रिस्पॉन्स क्या हो रहा है, क्या होगा लोगों का रिस्पॉन्स। सो सैंपल में एक एक लोगों के पास आप जाओगे, उनसे उनका रिस्पॉन्स लोगे। सो ये एक टाइम टेकन प्रोसेस हो गया। तो टाइम टेकन प्रोसेस है, ये फास्टेस्ट नहीं है, that's why यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B, the use of a panel. So panel क्या होता है? जिसमें रिसर्चर 4 और 5 कम्युनिटी और you can say experts के ग्रुप को, एक्सपर्ट्स को इनवाइट करते हैं। अब पहले आप कोई लोगों को इनवाइट करोगे, फिर वो आएंगे, फिर आप 4-5 लोगों का ओपिनियन जानोगे। सो ये भी एक टाइम टेकन प्रोसेस ही हो गया। सो ऑप्शन बी भी हाइपोथेसिस को डिस्कवर नहीं कर सकते because ये चीपेस्ट और फास्टेस्ट मेथड नहीं है। Then option C, an experience survey. So यहाँ पर सर्वे वर्ड आ रहा है। सो रिमेम्बर, जब भी सर्वे वर्ड आता है that means it is time taken process, because आप लोगों से उनका रिस्पॉन्स जानते हो। सो रिस्पॉन्स जानने में एक एक लोगों से, सब लोगों का रिस्पॉन्स अलग अलग होता है। सो अलग अलग लोगों से उनका रिस्पॉन्स जानना, तो सर्वेस के थ्रू टाइम लगता है। So it is again time taken process, that's why यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D, और लिटरेचर सर्च। लिटरेचर सर्च क्या होता है? लिटरेचर मीन्स जो जर्नल, आर्टिकल्स, पेपर्स में जो भी रिसर्चर ने रिसर्च की होती है, तो वो पुराने इंफॉर्मेशन उस पर्टिकुलर टॉपिक पे जो भी पुरानी रिसर्च की गई होंगी, सारी इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है। आप उस इंफॉर्मेशन को रिफर करते हो और उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर आप हाइपोथेसिस डिस्कवर करते हैं। सो लिटरेचर सर्च क्योंकि ये आप खुद ही करते हो इसलिए ये फास्टेस्ट और you can say cheapest method होता है हाइपोथेसिस को डिस्कवर करने के लिए और डेवलप करने के लिए। That's why यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, a literature search. Next question, which of the following research is conducted as the first step in determining appropriate action? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आप किसी प्रॉब्लम के अगेंस्ट एक्शन लेते हो, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, तो फर्स्ट स्टेप आप क्या परफॉर्म करते हो। तो रिमेंबर, अगर आपके पास एक कोई प्रॉब्लम है, मान लो आपके पास कोई एक प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है। अब आपको पहले पता होना चाहिए ना वो प्रॉब्लम है क्या एग्जैक्टली। उस प्रॉब्लम को आपको पहले एग्जामिन करना चाहिए, आपको उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना चाहिए, आपको पता होना चाहिए वो क्या प्रॉब्लम क्या हो रही है, वो प्रॉब्लम आई कैसे, उस प्रॉब्लम को आप डीप में पहले अंडरस्टैंड करोगे। अगर आपको वो प्रॉब्लम समझ में आएगी एक बार, तभी तो आप उसको सॉल्व कर पाओगे। So yes, वो रिसर्च होती है आपकी एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आप क्या करते हो, पहले प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हो और उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हो। सो अगर आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, अगर किसी भी प्रॉब्लम को हमें सॉल्व करना है तो पहले आपको वो प्रॉब्लम पता कि आपको पता होना चाहिए उस प्रॉब्लम के बारे में, कुछ इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए उस प्रॉब्लम के बारे में, तभी तो आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। सो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में जैसे किसी भी प्रॉब्लम को हमको सॉल्व करने से पहले इस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना पड़ता है, उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करना पड़ता है। इसी तरीके से एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में हम कोई प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हैं और एग्जामिन करते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Then यहाँ पर आपका ऑप्शन सी गिवन है अप्लाइड रिसर्च। अप्लाइड रिसर्च में आप प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। पहले एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आप प्रॉब्लम को एग्जामिन कर लेते हो, उस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड कर लेते हो। अब एग्जामिन अंडरस्टैंड करने के बाद उस प्रॉब्लम के अगेंस्ट आप कुछ इंफॉर्मेशन गेन करोगे जो कि आप फंडामेंटल रिसर्च में करते हो। अब फंडामेंटल रिसर्च में जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन मिल जाती है आपको, उस इंफॉर्मेशन का यूज कर कर आप अप्लाइड रिसर्च में उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। सो अप्लाइड रिसर्च में आप डायरेक्टली प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे जो भी आपने फंडामेंटल रिसर्च में थियरी बनाए होंगे उस थियरी, उस कॉन्सेप्ट का यूज कर कर। तो यहाँ पर अप्लाइड रिसर्च में आप प्रॉब्लम को फर्स्ट स्टेप नहीं होता, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में आपको प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना होता है। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B historical research. Historical research में आप पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हैं। जैसे हिस्ट्री जो आपका सब्जेक्ट होता है तो हिस्ट्री में भी आप पास्ट इवेंट के बारे में स्टडी करते हो। वैसे ही आपकी हिस्टोरिकल रिसर्च है जो ऑलरेडी इवेंट्स हो चुके होते हैं उसके बारे में आप और स्टडी करते हो कि उसका एप्लीकेशन क्या हो सकता है प्रेजेंट में, इसलिए आप हिस्टोरिकल रिसर्च परफॉर्म करते हो। हिस्टोरिकल रिसर्च में आप कोई प्रॉब्लम को एग्जामिन नहीं करते और किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ये फर्स्ट स्टेप नहीं होता है। That's why option B here incorrect. Then option A experimental research. Experimental research में आप cause and effect relationship find out करते हैं बिटवीन the variables के एक वेरिएबल्स का दूसरे वेरिएबल पर क्या इफेक्ट हो रहा है। अगेन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप कोई प्रॉब्लम को ना ही सॉल्व करते हो, ना इस प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हो, ना ही अंडरस्टैंड करते हो। That's why यहाँ पर आपको ऑप्शन ए भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option D exploratory research. Moving on to the next question, which of the following is true about exploratory research? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि एक्सप्लोरेटरी रिसर्च के बारे में हमें कौन से ऑप्शन में सही इंफॉर्मेशन गिवन है। सो अब हम ऑप्शन ए देखेंगे, it is unstructured. So yes, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा because exploratory research unstructured होती है। सो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में जैसे हमें पता है, एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में हम किसी भी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं और एग्जामिन करते हैं और उस पर्टिकुलर एरिया को एक्सप्लोर करते हैं। अगर आपको कोई चीज़ के बारे में अंडरस्टैंडिंग गेन करनी होती है तो आप कोई स्टेप्स और कोई स्ट्रक्चर फॉलो नहीं करते, बल्कि आप जिगजैग मैनर में आप किसी भी तरीके से आप ये चाहोगे कि बस मुझे ये प्रॉब्लम कहाँ से आई है, बस इस प्रॉब्लम के बारे में मुझे कुछ अंडरस्टैंडिंग हो जाए।
सो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च अनस्ट्रक्चर होती है। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन बी गिवन है, helps researcher in early stages of discovering the cause of a problem. So यहाँ पर आपके लिए अर्ली स्टेजेस जो वर्ड गिवन है यही आपके लिए कीवर्ड है। तो आप अगर एग्जाम में भी ऐसे टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपको एक आध वर्ड देखकर ही आपको गेस लग जाना चाहिए कि हाँ ये ऑप्शन करेक्ट होता है। तो आपको ऐसे कुछ वर्ड्स याद रखने हैं। अर्ली स्टेजेस जैसे हमने देखा था एक्सप्लोरेटरी रिसर्च हम स्टार्टिंग में करते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को पहले आप अंडरस्टैंड करोगे, उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करोगे। अगर उस प्रॉब्लम आपको समझ में आ गई, अगर कोई प्रॉब्लम आपको समझ में आ गई तभी तो आप उसको सॉल्व कर पाओगे। सो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको पहले उस प्रॉब्लम को समझना जरूरी है, उस प्रॉब्लम को आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए उस प्रॉब्लम के बारे में, तभी तो आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। सो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च जो होती है ये हमें हेल्प करती है अर्ली स्टेजेस में जो भी प्रॉब्लम है उसके अगेंस्ट कुछ अंडरस्टैंडिंग गेन करवाती है और कोई हम एग्जामिन कर सकते हैं उस प्रॉब्लम को और then उसके बाद हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। It is also correct about exploratory research. So your correct option is option C. Both A and B are the right options about exploratory research. Next, the purpose of this research is to gain background information, to define the terms, to clarify the problems and to develop hypothesis. The above statement is related to which among the following types of research? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है जो हमें ये स्टेटमेंट गिवन है ये स्टेटमेंट किस रिसर्च स्टडी से रिलेटेड है। अब स्टेटमेंट हमें क्या गिवन है? स्टेटमेंट में हमें ये गिवन है ऐसी कौन से रिसर्च का पर्पस होता है जिसमें हमें बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन, जो भी बैकग्राउंड उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम की जो भी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन होंगी वो हमें मिलती है, हम उस प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं, उस प्रॉब्लम को और क्लैरिफाई करते हैं और वो रिसर्च में हम हाइपोथेसिस भी डेवलप करते हैं। सो वो रिसर्च होती है आपकी एक्सप्लोरेटरी रिसर्च। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में मान लो कोई प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम का बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन लेते हैं। अब एक प्रॉब्लम है, जैसे हमारे पास एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कोविड-19 वायरस। अब ये कोविड-19 वायरस ये हमारे लिए एक प्रॉब्लम थी, ओके। ये प्रॉब्लम जब न्यू आई थी तो रिसर्चर ने क्या करा होगा, इसी प्रॉब्लम के बारे में बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन ली होगी, ये किस टाइप का वायरस है, ये कैसे ह्यूमन में अफेक्ट करता है, ये कहाँ से आया, ये कहाँ से जनरेट हुआ है, ये कैसे एक से दूसरे पर्सन में मूव करता है ये वायरस। तो ये सारी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन रिसर्चर ने इस प्रॉब्लम के अगेंस्ट पहले गेन करी होगी। Then इस प्रॉब्लम को डिफाइन करा होगा, ये प्रॉब्लम है क्या, इस प्रॉब्लम को क्लैरिफाई किया होगा कि ये प्रॉब्लम कैसे आई, क्या है ये प्रॉब्लम, किस वजह से आई, इस प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड किया होगा, एग्जामिन किया होगा।
Then exploratory research में रिसर्चर हाइपोथेसिस भी डेवलप करते हैं। सो रिसर्चर ये भी कह सकते हैं कि इस वायरस को पर्टिकुलर वैक्सीन किल कर सकती है। सो ऐसे टाइप के हाइपोथेसिस भी डेवलप कर सकते हैं। सो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आपको ये पॉइंट्स याद रखना है। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आप उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के बारे में बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन गेन करते हो, उस प्रॉब्लम को डिफाइन करते हो, उस प्रॉब्लम को क्लैरिफाई करते हो और आप हाइपोथेसिस भी डेवलप करते हो। Then यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, exploratory study. Then option B given है डिस्क्रिप्टिव स्टडी। डिस्क्रिप्टिव स्टडी में आप एज it is कोई फेनोमेना को डिस्क्राइब करते हो, यहाँ पर आप कोई बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन ना ही इस प्रॉब्लम को डिफाइन करते हो ना ही क्लैरिफाई करते हो। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C experimental study. Experimental study में तो आप cause and effect relationship find out करते हो, ना ही आप उस प्रॉब्लम को क्लैरिफाई करते हो ना ही डिफाइन करते हो। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So your correct option is option A, exploratory study. So students, I hope the concept of exploratory study is clear to everyone, and thank you for watching this video. See you tomorrow with another video.